हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। आपका स्वागत है नीतू के खाना खजाना में और मैं नीतू। देखिए, आज मैंने क्या की हूँ ना कि पानी गर्म होने के लिए चढ़ा दी हूँ। मैं आज बनाने जा रही हूँ पीठा तो इसके लिए देखिए पानी गर्म हो चुका है। तो अब क्या करूँगी ना थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम आटा सान लेते हैं, है ना। चावल का आटा लिए हैं। इस चावल के आटा में ही दाल का पीठा बनाने जा रहे हैं। तो चावल के आटे को पहले अच्छे से सान लेते हैं। जैसे गेहूँ के आटे का रोटी वोटी तैयार किया जाता है ना, उसी तरह से, ना ज़्यादा सख्त ना ज़्यादा सॉफ्ट। तो देखिए, इसके लिए हम चना का दाल भी लिए हैं। तो चना का दाल को हम पहले पीस के रेडी कर लेते हैं, है ना। तो इसमें हम चने के दाल के लिए हम क्या किए, लहसुन लिए हैं थोड़ा। तो ये देखिए, मैंने पीस के रेडी कर लिया है चने का दाल। तो अब हम क्या करेंगे कि इसको थोड़ा सा धनिया का पत्ता डाल दे रहे हैं, है ना। धनिया का पत्ता डाल के, और ये दाल जो पीसे हैं ना, इसमें पानी थोड़ा भी यूज नहीं किए हैं। पानी यूज करने से क्या होता है ना, वो गीला हो जाता है। तो साथ में देखिए, इसमें दो तीन हरी मिर्च, थोड़ा सा अदरक का घिस के मैंने डाल दिया है। और नमक जो है वो डाल के, जब बनाना रहे तभी नमक डालना चाहिए। तो देखिए, अब थोड़ा नमक में हम स्वाद के अनुसार डाल दे रहे हैं। नमक डाल के एकदम अच्छे से इसको मिला लेते हैं, है ना। नमक डाल के हम अच्छे से इसको मिला ले रहे हैं। देखिए, इधर मेरा आटा जो था वो रेडी हो चुका था, तो इसको हम थोड़ा सा पाँच मिनट के रेस्ट के लिए छोड़ दिए हैं। इसको हाथों से थोड़ा सा क्या करते हैं ना, लोई के जैसा लेके, जैसे रोटी बनाते हैं ना, उसी तरह से लोई लेके थोड़ा सा मिला लेते हैं। मिला लेने से क्या होता है ना, वो फटा फटा नहीं होता है। थोड़ा सा मैंने इसमें क्या किया ना, आटा लगा दिया है। इसको कटोरी का शेप बना लेते हैं, जैसे सत्तू पराठा या आलू का पराठा बनाते हैं ना, उसी तरह से हम इसको शेप दे देते हैं अच्छे से। देखिए, इस तरह से गड्ढा बना लिए हैं। और इसमें इसका जो फीलिंग है ना, वो दाल का एक चम्मच के करीब इसमें डालेंगे, ज़्यादा नहीं, देख लेंगे, थोड़ा ज़्यादा रहेगा तो उसको किनारे से निकाल भी दे सकते हैं, है ना। इस तरह से इसको डाल के और ऐसे चिपका लेते हैं। और इसको हाथों की मदद से इसको क्या करते हैं ना, अच्छे से दबा देते हैं। ये दाल है तो क्या होता है ना फ्रेंड, दाल वाला जो होता है वो निकलने की कोई चांसेस नहीं रहती है, क्योंकि दाल जो है ना वो पकने के बाद क्या होता है ना कि वो अंदर से वो जम जाता है। तो देखिए, इस तरह से मैंने दाल को, दाल के पिट्ठे को तैयार कर लिया है। दूसरा भी मैं आपको बना के रेडी करके दिखा देती हूँ, है ना। इसी तरह से हाथों से थोड़ा सा क्या होता है ना कि मसल लेने से ठीक रहता है, है ना।
और उसी तरह से ये देखिए एकदम कटोरी का शेप। इसका थिकनेस जो रहेगा ना, वो थोड़ा ना ज़्यादा मोटा ना पतला। क्योंकि यदि हम आटा का लोई थोड़ा ज़्यादा मोटा कर देंगे ना तो ये क्या होगा कि खाने में टेस्टी नहीं लगता है। तो इस तरह का थिकनेस की देखिए, इसी तरह से दूसरा भी मैंने बना के रेडी कर लिया है। ये देखिए, दूसरा भी बना के रेडी कर लिया है। इसी तरह से हम सारे पीठे बना के रेडी कर लेते हैं। इधर मैंने देखिए पानी गर्म होने के लिए हम चढ़ा दिए थे। आप चाहो तो कढ़ाई में किसी भी बड़ा बर्तन में आप इसको इसको क्या करते हैं ना कि बॉयल करेंगे। तो देखिए, इसको मैंने अच्छे से डाल दिया है। अब इसको देखिए, कम से कम इसको पंद्रह से बीस मिनट लगता है पकने में। तो देखिए, दस मिनट के करीब हो गया है तो एक बार हम क्या करते हैं ना, इसको उलट पुलट देते हैं ताकि ये अच्छे से अंदर वाला भाग भी पक जाए। देखिए, अंदर से पक गया है तो इसका कलर देखिए एकदम से चेंज हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे ना, इसको प्लेट में निकाल लेते हैं, है ना। प्लेट में निकाल के क्या करेंगे कि हम इसको ठंडे पानी में डाल देते हैं, ताकि क्या होता है ना, जो भी ये आटा आटा चिपका रहता है ना, वो अंदर से अच्छा हो जाता है। ये देखिए कितने अच्छे मेरे पीठे बन के दूसरा शिफ्ट भी हम इसी तरह से बना लेते हैं, है ना। दूसरे शिफ्ट में भी हम इसी तरह से पीठा बना ले रहे हैं। जो पानी बचा रहता है ना, उसी पानी में हम दूसरा शिफ्ट भी बना लेते हैं पीठे को। इसी तरह से देखिए पंद्रह मिनट के करीब हो गया है। तो देखिए मेरे सारे पीठे बन के रेडी हो चुके हैं। आई होप आप लोगों को ये दाल का पीठा ज़रूर पसंद आएगा फ्रेंड। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। बनाना भी बहुत आसान ही है, बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं है। तो अभी देखिए थोड़ा गर्म है तो इसको मैं चाकू से काट के दिखाती हूँ। ये देखिए कितने अच्छे मेरे पीठे। देखिए दाल और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड। आई होप आप लोगों को ये पीठा ज़रूर पसंद आएगा फ्रेंड। ये bihar ka famous है, पूस महीने में ये पीठा बनाते हैं और ठंड के मौसम में बनाते हैं। तो आई होप आप लोगों को ये पीठे की recipe पसंद आए तो मुझे लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें फ्रेंड।